हाई एवरिवन वेलकम बैक तो माई चैनल आज मैं आपके साथ बहुती टीस्टी सिंपल और बहुती जल्दी बन जाने वाली मसालेदार अर्बी की सबजी शेयर करूँगी जब भी हम दाल बनाते हैं तो साइट सबजी एक ड्राई जरूर बनाते हैं तो आप ये अर्बी की ड्राई सबजी जरूर ट्राई करें तो चलिए देखते हैं इसकी रेसिपी ये मैंने आदा किलो अर्बी ली है नमक, लाल मिर्च, हल्दी, सूखा धनिया, गरम मसाला, दो बारी कटीवी हरी मिर्च, एक चमच अजवाईन, एक इंच अद्रक का टुकडा जिसे मैंने बारी काट लिया है, एक चमच नीम्बू का रस सबसे पहले हम अर्बी को अच्छे से पानी से धू लेंगे ताकि सारी मिट्टी निकल जाए अब अर्बी को साफ करके कूकर में डालेंगे, मैंने पानी उतना डाला है जिससे अर्बी पानी में अच्छे से डूप जाए अब गैस आउन करेंगे और अर्बी को तीन विशल आने तक पकने देंगे तीन विशल आ चुकी है और स्टीम भी निकल गई है तो अब हम अर्बी को एक बार चेक करेंगे आप देख सकते हैं अर्वी बहुत अच्छे से गल चुकी है अब हम इसे छलनी से चान लेंगे अब हम इसे थोड़ा ठंडा होने के लिए रख देंगे हमें अर्वी को पूरा ठंडा नहीं करना है हमें इसे थोड़ा सा गरम जरूर रखना है गरम होगा तो इसका छिलका असानी से निकल जाएगा अगर आप इसे पूरा ठंडा कर देंगे तो इसका छिलका उतारने में परिशानी होगी तो हमें इसे थोड़ा सा गरम जरूर रखना है अब अर्भी को बारीक टुकडों में काट लेंगे अब हम इस पर नमक दालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक लें आदा चमच लाल मिर्च आदा चमच हल्दी आदा चमच सुखा धनिया और आदा चमच गरम मसाला इन सब को अच्छे से मिक्स करेंगे अब हम एक पैन गरम करेंगे और इस पैन में हम चार चमच कुकिंग ओल डालेंगे ओल गरम होने के बाद इसमें एक चमच अजवाइन डालें अब हम इसमें अद्रक डाल देंगे हरी मिर्च अब हम इसे एक मिनट तक फ्राई होने देंगे अच्छे से फ्राई होने के बाद इसमें हम ये अर्बी जो हमने मसाला डाल कर रेडी किया था इसे हम कड़ाई में डाल देंगे अब हम इसे अच्छे से मिला देंगे अब हम इसमें एक चमश नीम्बू का रस डाल देंगे और इसे अच्छे से मिलाएंगे और एक मिनट तक इसे पकने देंगे अब हम इसमें बारी कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे कुछ हरा धनिया हम अभी डालेंगे और कुछ हम गार्णिश के लिए रख देंगे अब हम गैस बंद कर देंगे हमारी मसालेदार ड्राई सबजी रेडी है अब हम इसे एक सर्विंग बॉल में निकाल लेंगे लीजी रेडी है ड्राई मसालेदार अर्बी की सबजी इसे बनाना बहुत ही असान है और ये सबजी बच्चों को भी बहुत पसंद आती है आप इसे जरूर ट्राई करें अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को जरूर करें तो थैंक्स फर वाचेंग सी इन दे नेक्स वीडियो बबाई